हमारे चैनल को करें सब्सक्राइब, प्रेस करें बेल आइकन ताकि हर खबर सबसे पहले पहुंचे आपके पास। दरभंगा से यह बड़ी खबर आ रही है। यह बड़ी खबर दरभंगा से है, जहां कोरोना के चार और पॉजिटिव मरीज मिले हैं। जी हां, यह बड़ी खबर जो आपके लिए जानना है जरूरी। दरभंगा में कोरोना के चार पॉजिटिव मरीज और मिले हैं। दरभंगा जिले में कोरोना के चार और पॉजिटिव मरीज मिल गए हैं, लेकिन आपको सावधानी बरतनी है, आपको सतर्क रहना है, घबराना नहीं है, पैनिक नहीं होना है। लेकिन यह बड़ी खबर आपका समाचार चैनल NEWS TODAY DARBHANGA सबसे पहले आप तक पहुंचा रहा है। दरभंगा में कोरोना के चार पॉजिटिव मरीज और मिले हैं। डीएमसीएच में सभी मरीजों की चिकित्सा की जा रही है। 22 अप्रैल को दिल्ली से एम्बुलेंस में लौटे एक युवक जो जांच में कोरोना पॉजिटिव पाया गया था, उनके निकट संपर्क में आए तेरह लोगों में से चार व्यक्तियों की जांच रिपोर्ट भी पॉजिटिव आई है और पांच अन्य व्यक्तियों की जांच रिपोर्ट निगेटिव आई है। दोबारा सुन लें इसे आप। दिल्ली से एम्बुलेंस में लौटे एक युवक जो जांच में कोरोना पॉजिटिव पाया गया था, उनके निकट संपर्क में आए तेरह लोगों में से चार व्यक्तियों की जांच रिपोर्ट पॉजिटिव आई है। बाकी लोगों की जांच रिपोर्ट पेंडिंग है, जबकि पांच लोगों की जांच रिपोर्ट निगेटिव आई है। दरभंगा में कोरोना का चार और मरीज यहां मिल गया है, बाकी लोगों की जांच रिपोर्ट पेंडिंग है। इस तरह दरभंगा जिला में कोरोना पॉजिटिव मरीजों की कुल संख्या बढ़कर पांच हो गई है। जिलाधिकारी द्वारा बताया गया है कि सभी मरीज डीएमसीएच के आइसोलेशन वार्ड में भर्ती हैं और उनकी चिकित्सा की जा रही है। गौरतलब है कि आज जिन चार व्यक्तियों की जांच रिपोर्ट पॉजिटिव आई है, उनमें कोरोना के कोई लक्षण नहीं है। वे सभी स्वस्थ दिख रहे हैं। वे सभी चिकित्सकों की निगरानी में हैं। जिला प्रशासन द्वारा इन लोगों के निवास स्थान के तीन किलोमीटर एरिया को सील कर दिया गया है। उक्त क्षेत्र को बराबर सैनिटाइज किया जा रहा है। साथ ही स्वास्थ्य विभाग की टीमों के द्वारा घर घर जाकर सभी लोगों का स्वास्थ्य परीक्षण और स्क्रीनिंग की जा रही है। जिलाधिकारी दरभंगा ने कहा है कि किसी को पैनिक होने की, घबराने की कोई ज़रूरत नहीं है। सभी लोग सतर्क रहें और अपने घर में ही रहें। प्रशासन द्वारा आवश्यक सामग्रियों की डोर डिलीवरी कराने की व्यवस्था की गई है। होम डिलीवरी होगी आपको सामानों की अगर ज़रूरत हुई तो। इस महामारी से निपटने के लिए डीएम ने सभी लोगों का सहयोग मांगा है। NEWS TODAY DARBHANGA भी आपसे अपील करता है, बार बार अपील करता है कि आप घरों में रहें। कोरोना पैर पसार रहा है, आप घबराएं नहीं, लेकिन सतर्क रहें, अपने घर में रहें, लॉकडाउन का पालन करें। Stay home, stay safe.